हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपकी अपनी चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया बिग बैश लीग का जो मुकाबला खेला जाएगा Melbourne Renegades versus Adelaide Strikers के बीच में। 29 दिसंबर को दोपहर में एक बज के पैंतालीस मिनट में ये आप लोगों को मुकाबला देखने को मिलेगा। और ऐसे चांसेस हैं कि आप लोगों को क्या कुछ अपनी टीम क्रिएट करना है स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग के आप लोगों को स्पेशल खिलाड़ी बताऊंगा जिन पे कि आप लोगों को ग्रैंड लीग में टारगेट करके चलना है। आप लोग बहुत अच्छी रैंक ला सकते हो। पिछले मैच में भी मैंने बताया था और बहुत सारे लोगों ने ट्राई भी किया था, बहुत अच्छी रैंक, रैंक उन लोगों ने लेके आई थी। खैर वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग telegram के चैनल पर अभी तक नहीं आए हो, आ सकते हो, बिल्कुल फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक देखने को मिल जाएगा। और अगर किसी रीज़न से लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 इतना भी लिख करके आ सकते हो। फिलहाल 1500 के समथिंग यहाँ पे यूजर्स हैं, बाकी हो सकता है आप लोगों के आते आते घट बढ़ भी सकते हैं। खैर ये कोई ज़्यादा मैटर नहीं करने वाला है। हाँ बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड कराई जाती है, उसके लिए आप लोग 4 नवंबर का पिंड मैसेज होगा, एक बार ज़रूर देख लेना, ठीक है। सही जगह पे आना दोस्त, गलत जगह पे मत जाना। जो भी आप, आप लोगों को मैच खत्म होता है, विनिंग होती है, लॉस होती है, सब कुछ यहाँ पे लॉयल्टी के साथ बता दिया जाता है। लॉयल्टी मैटर करती है, विराट कोहली के वर्ड हैं, आप लोग आ जाना। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कुछ बेसिक चीज़ें हैं, उसके साथ हम लोगों को वीडियो को आगाज़ किया जाएगा। सबसे पहले दोस्त हम लोग यहाँ पे बात करते हैं ये वेन्यू की। आ, यहाँ पे से यार ऊपर में थोड़ा सा ऊपर नीचे इन लोगों ने लग रहा है अपडेट कर दिया न्यू अपडेट में। खैर हेड टू हेड से स्टार्ट करते हैं। पिछले पाँच सालों में बारह मैच खेले गए हैं। एडिलेड की टीम ने आठ, वहीं रेनेगेड्स की टीम ने चार मैचों को वोन किया है। लगभग दो गुने मुकाबले एडिलेड स्ट्राइकर्स की टीम ले जाती है जब इन दोनों टीमों के बीच में मुकाबला होता है। अगर बात की जाए तो मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया का ये ग्राउंड रहने वाला है, मार्वल स्टेडियम। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो बैलेंस्ड विकेट मान के चल सकते हो। फास्ट बॉलर्स जो होते हैं इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ओवरकास्ट कंडीशन रह सकती है, थोड़ा सा बारिश बूंदाबांदी के आसार रह सकते हैं, उतने चांसेस नहीं है। एक सौ अंठावन, एक सौ साठ एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है यहाँ पे पिछले पाँच मैचों में। उनचास विकेट गिरे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि पैंतीस विकेट जो है ना फास्ट बॉलर जिनको कि हम लोग तेज़ गेंदबाज कहते हैं उनको मिली है, और मात्र चौदह विकेट स्पिनर्स को मिली है। तो तेज़ गेंदबाज बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बाकी पिछले पाँच में से देखोगे दोनों टीम मात्र एक एक मैच जीत के आ रही है और चार चार मैच लॉस करके आ रही है। तो दोनों टीम सेम स्ट्रेंथ की लग रही है, लेकिन हेड टू हेड रिकॉर्ड के बेस पे स्टार मेल एडिलेड स्ट्राइकर सॉरी ये टीम ज़्यादा मजबूत देखने को मिल रही है। खैर स्टार्ट करते हैं हम लोग सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन से। उससे पहले लाइनअप देख लो। पिछले मैच की लाइनअप यही थी, इसी के अकॉर्डिंग हम लोगों को अपनी टीम क्रिएट करना है। और आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट अपडेट देता चलूँ जो कि अफगानिस्तान के मुजीबुर रहमान है, नवीनुल हक हैं और एक और कोई खिलाड़ी है, नाम मुझे याद नहीं आ रहा है। वो लोग तीन सालों का तो इंटरनेशनल क्रिकेट से बैन लग चुका है और उन लोगों का कॉन्ट्रैक्ट जो कि जान से यार आजकल देख रहे हो चौबीस पच्चीस साल के खिलाड़ी संन्यास ले रहे हैं, तो इस तरह देखते हुए अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों पे अपने बैन लगा दिए हैं, ठीक है। तो मुजीब आप लोगों को नहीं खेलने वाले हैं, तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान देना। खैर यहाँ से प्लेइंग इलेवन है, आप लोग देख लो। चलो इसके बेस पे बात करते हैं। सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन से क्विंटन डिकॉक वर्ल्ड कप में बहुत ही बेहतरीन बंदा फॉर्म में था, लेकिन अभी तक देखोगे पिछले चार मैच खेले हैं और मात्र एक मुकाबला ऐसा हुआ है जहां पे ये ड्रीम टीम में शामिल हुए हैं। लेकिन खिलाड़ी इस लेवल का है कि आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। हालिया फिलहाल वर्ल्ड कप इनका आखिरी था और इन्होंने भी संन्यास ले लिया है, लेकिन I think ये अभी खेल सकते थे। पाँच छः साल की क्रिकेट इनके अंदर अभी बाकी थी। खैर फिलहाल तो मेरी टीम में जगह बना रहे हैं। बाकी जोई क्लार्की का ऑप्शन है, ओपन करेंगे। और पॉइंट के मामले में देखा जाए तो क्विंटन डिकॉक से ज़्यादा पॉइंट इन्होंने दिया है। बैक टू बैक देखिएगा 52 पॉइंट 58 पॉइंट देकर आ रहे हैं, मतलब कि दो विकेट का पॉइंट इन्होंने प्रोवाइड कराया है पिछले दो मैचों में। मैंने अपनी टीम से ड्रॉप किया है, अगर आप चाहो तो ले सकते हो। हैरी नेल्सन बहुत नीचे बैटिंग क्रम रहने वाला है, तो स्मॉल लीग के नजरिए से टीम में जगह बिल्कुल नहीं बना रहे हैं। अगर बैटिंग सेक्शन से दोस्त बात की जाए तो Chris Lynn hard hitter batsman है, चलेंगे तो बहुत तगड़ा खेलेंगे, अदरवाइज ये कुछ नहीं करते हैं। पिछले तीन मैच में से देखोगे पिछले मैच में उनसठ का मतलब पॉइंट देकर आ रहे हैं, उससे पहले देखोगे दो फ्लॉप पारियां देखने को मिल रही है। तो चलेंगे तो आर पार, वरना ये अंदर दस पंद्रह के ही आउट होने वाले खिलाड़ी हैं। उसके बाद देखो शॉन मार्श को मैंने टीम में ट्राई किया है और पिछले मैच में भी हम लोगों ने इनको लिया था, जबकि तीस परसेंट जनता I think अपने टीम में ले रही थी। और अभी भी देखो वैसे मैच स्टार्ट होने में अभी वक्त है, हो सकता है ये प्लेयर परसेंटेज बढ़े। खैर इससे कोई मैटर नहीं करता, मैं हमेशा कर, कहता हूँ कि प्लेयर परसेंटेज बस ऐसे एक अनुमान लगाने के लिए होता है, आपको अपनी स्किल्स के ऊपर अपनी टीम बनानी चाहिए हमेशा, ठीक है। जैक फ्रेशर एमसी गर्ग ओपन करेंगे टेक्निक के मामले में, मुझे उतना अच्छे नहीं लग रहे हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। जोनाथन वेल्स अगर एडिलेड स्ट्राइकर की टीम फर्स्ट बैट करे और टॉप के दो बैट्समैन अगर आप छोड़ो टॉप ऑर्डर से तभी जोनाथन वेल्स को ट्राई करना। एडम होस अगर वही सेम चीज़ यहाँ पे एडिलेड स्ट्राइकर फर्स्ट बैट करे तो एडम होस को ट्राई करना। मेलबर्न रेनिगेट्स अगर फर्स्ट बैट करे तब देखो जोनाथन वेल्स को ट्राई करना, अगर मैंने गलत बोल दिया होगा तो मेलबर्न रेनिगेट्स के तरफ से टॉप के दो बैट्समैन छोड़ना तब इनको ट्राई करना, ठीक है। फिलहाल कोई मेरी टीम में जगह नहीं बना रहा है, सिर्फ क्रिस लिन और मिचेल मार्श के साथ मैं जा रहा हूँ। एमसी गर्ग को जीएल में ले सकते हो। अगर पॉइंट्स की पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एकमात्र मुकाबला जहां पे इन्होंने अट्ठासी पॉइंट दिया था, उसके बाद टोटली ये फ्लॉप ही देखने को मिल रहे हैं। जोनाथन वेल्स अच्छे हो सकते हैं, मिडिल ऑर्डर के one of the best batsman है, तो अगर टॉप ऑर्डर ड्रॉप करना तो ले सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से मैथ्यू शॉर्ट इंपॉर्टेंट है, जेमी ओवरटन भी इंपॉर्टेंट है, विल सदरलैंड भी जिस प्रकार का परफॉर्मेंस कर रहे हैं बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। अब देखो डार्सी शॉर्ट को मैंने टीम में तो ट्राई किया, लेकिन इनका बॉलिंग वगैरह का ज़्यादा कोई श्योरिटी है नहीं और बहुत कम ही बॉलिंग करते हैं। लेकिन एक प्लस पॉइंट ये है कि ये ओपन आ रहे हैं, तो इस वजह से फिलहाल मेरी टीम में जगह बना रहे हैं। आप चाहो तो इनको ड्रॉप करके थोड़ा सा जो लोग रिस्क लेना चाहें जोनाथन वेल्स को ले सकते हो। बैटिंग क्रम जोनाथन वेल्स का देखो बहुत नीचे है, इसी वजह से मैं कह रहा हूं कि अगर रेनिगेट्स की टीम फर्स्ट बैट करे और इनके कोई दो बैट्समैन आप टॉप ऑर्डर से ड्रॉप करना जोनाथन वेल्स को तभी ट्राई करना, तो ऐसे में ये जो लॉजिक है ना ग्रैंड लीग के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा अच्छी है। स्मॉल लीग में डार्सी शॉर्ट को ले जाइए, ये बेस्ट खिलाड़ी हैं। बॉलिंग सेक्शन से David Payne, T Stuart Rogers, जिस प्रकार का भाई ने परफॉर्मेंस दिया है और हम लोग पिछले दो मैच से इनको ले जा रहे हैं और दोनों मैच में I think ये ड्रीम टीम में भी शामिल हैं। देखिएगा बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है और स्पेशली जब ये फर्स्ट बॉल करें तब तो मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं।
बाकी केन रिचर्डसन मार पड़ती है लेकिन विकेट ले जाते हैं, और अगर मेलबर्न रेनेगेड्स की टीम फर्स्ट बॉल करे तो आप अपनी टीम में ले सकते हो, because death bowling का बहुत बड़ा इनको एडवांटेज मिलने वाला है। तो ऐसे में ये आप लोगों को विकेट चटका के दे सकते हैं। एडम जंपा मुझको सेकेंड इनिंग में ज़्यादा बेहतर लग रहे हैं, और अगर एडम जंपा सेकेंड इनिंग में बॉल करेंगे तो हो सकता है मैं इनको लूँ, अदरवाइज इनको ड्रॉप करके मैं जोई क्लार्की के साथ भी जा सकता हूँ, या फिर वेस अगर अगर एडिलेड स्ट्राइकर फर्स्ट बॉल करेगी तो मैं अपनी टीम में इनको ले सकता हूँ। Henry Thornton one of the best खिलाड़ी हैं, पिछले मुकाबला पिछले साल इन्होंने एक पारी में मुझे याद आ रहा है सात विकेट इन्होंने निकाला था। सामने वाली टीम याद नहीं आ रहा है, लेकिन इतना याद है कि पंद्रह रन पे सामने वाली टीम पूरी ढह गई थी, ऑल आउट हो गई थी, जिनमें इनका बहुत बड़ा योगदान था। फिलहाल के लिए मेरी टीम में देखो जगह नहीं बना पा रहे हैं, एडम जंपा के साथ ही मैं जा रहा हूँ। बाकी मैंने लॉजिक कॉन्सेप्ट आपको बताया किसको कब ट्राई करना है। अभी मैं कुछ ग्रैंड लीग्स के भी पिक्स आप लोगों को दे दूंगा। फिलहाल देखो कैप्टन मैथ्यू शॉर्ट ओपन करेंगे, बॉलिंग करेंगे दो तीन ओवर की। वीसी के तौर, तौर, तौर पे जेमी ओवरटन या फिर आप चाहो विल सदरलैंड के साथ जा सकते हो, ठीक है। मैं चलो विल सदरलैंड को अपना वाइस कैप्टन कर देता हूं। बाकी ऑप्शन की बात की जाए, क्विंटन डिकॉक बहुत बेहतरीन खिलाड़ी हैं, शॉन मार्श भी बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, वन डाउन खेल रहे हैं, लीन हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, तो जीएल में देख लेना। तो फिलहाल के लिए कुछ इस प्रकार की टीम मेरी बन के रेडी हो रही है। जहां पे ध्यान दीजिएगा captain Matthew Short, vice captain Will Sutherland है। ग्रैंड लीग के कुछ खिलाड़ी मैं आप लोगों को बता देता हूं, ये कुछ खिलाड़ी हैं जिनको कि आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। इकट्ठे ऐसा मत करना कि सबको लेके ग्रैंड लीग की टीम बनाओ, ऐसा नहीं किया जाता है। बस दो तीन खिलाड़ी आप लोगों को रोटेट करना है स्मॉल लीग की टीम से ही। जरूरी नहीं है कि मेरी ही स्मॉल लीग की टीम लगा के रोटेट करो, आप अपना भी कॉन्सेप्ट लॉजिक लगा सकते हो, ठीक है। देखो एडम होस को तब आप लोग ट्राई करना जब यहाँ पे लगे कि एडिलेड स्ट्राइकर्स के दो तीन बैट्समैन टॉप ऑर्डर से फ्लॉप होंगे, ऐसे कंडीशन में आप इनको ट्राई कर सकते हो because batting क्रम नीचे रहने वाला है। और सेम चीज़ जैक वेदरलैंड के भी बारे में कहना चाहूँगा, अगर आप टॉप ऑर्डर के दो बैट्समैन छोड़ रहे हो तब जैक वेदरलैंड को भी ट्राई करना। जोनाथन वेल्स रेनिगेट्स के तरफ से, इनका भी अगर टॉप ऑर्डर के दो बैट्समैन ड्रॉप कर रहे हो तभी आप अपनी टीम में इनको ट्राई करना, ठीक है। उसके बाद निक मैंडिसन, देखो अपने टीम के कैप्टन है, पाँच नंबर बैटिंग क्रम रहने वाला है। वैसे तो फर्स्ट बैट में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर भी अगर आप चाहो तो इनको सेकंड बैट में भी ट्राई कर सकते हो, because देखो टॉप ऑर्डर अगर इनका नहीं चलता है, क्योंकि ये एक पल को अपनी टीम के कैप्टन है और इनके ऊपर सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी रहने वाली है कि ये अपने टीम को अच्छा योगदान दे, लेकिन अभी तक कोई भी उस प्रकार की कैप्टनसी वाली नॉक इन्होंने खेली नहीं है। बाकी वेस अगर अगर एडिलेड स्ट्राइकर फर्स्ट बॉल करे तो ट्राई कर सकते हो, सी बॉयस अगर एडिलेड स्ट्राइकर सेकंड बॉल करे तो ट्राई कर सकते हो। तो उम्मीद है जो भी चीज़ें मैंने बोली आप लोगों ने ध्यान से सुना होगा। बाकी जो भी आफ्टर टॉस मेरी फाइनल टीम फाइनल डिसीजन होगा, telegram का channel description comment box check कर लेना, लिंक वर्क ना करे Cric2580 चार नवंबर का पिन मैसेज चेक कर लेना, बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड कराई जाती है। तो यहाँ पे आप लोग आ जाना, मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।